Hey guys, welcome back to my channel. तो अगर आपके पास फायरबोल्ट की कोई भी स्मार्ट वॉच है तो आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी सीक्रेट सेटिंग बताऊंगा जो कि आपने नहीं देखी होगी 100% एंड ये सेटिंग काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल हो सकती है। तो आज के इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना क्योंकि ये थ्री वॉचेस के अंदर मैं आपको करके बताऊंगा। तीनों ही फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉच है। यहाँ पे आप ब्रांडिंग देख सकते हो, यहाँ पे फायरबोल्ट एंड ये दो वॉचेस की भी ब्रांडिंग आपको बता देता हूँ। तो ये तीनों ही फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉच है एंड आज की इस वीडियो में मैं आपको जो ट्रिक बताऊंगा फायरबोल्ट की सभी वॉचेस के अंदर वर्क करती है। बाकी अगर आपको इन तीनों वॉचेस का गिव अवे चाहिए तो आज के इस वीडियो में मैं इन वॉचेस का गिव अवे भी कर रहा हूँ। गिव अवे में पार्टिसिपेट करना बहुत ईजी है, जस्ट चैनल को आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है, इस वीडियो को लाइक करके और नीचे एक कमेंट ड्रॉप करना है। मुश्किल से दस पंद्रह सेकेंड लगेंगे और आप एलिजिबल हो जाओगे इन वॉचेस का गिव अवे जीतने के लिए। सेवन डेज के बाद रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा एंड जीतने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, तो पार्टिसिपेट जरूर से करना। तीनों ही काफ़ी अच्छी वॉचेस है एंड थ्री विनर्स बनने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। सो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स वगैरह प्लेस कर सकते हो एंड सब्सक्राइब वगैरह कर लेना। तो अब मैं आपको बताता हूँ सीक्रेट सेटिंग। तो रैंडमली मैं फायरबोल्ट की स्मार्ट वॉचेस को टेस्ट कर रहा था, अलग-अलग फीचर्स वगैरह टेस्ट कर रहा था और मुझे एक ऐसा खतरनाक फीचर मिला जिसकी मदद से आपके फ़ोन के अंदर काफ़ी सारे सिस्टम्स चेंज हो सकते हैं एंड बहुत ज़्यादा यूनिक है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट आपको यहाँ सेटिंग्स में अबाउट सेक्शन के अंदर जाना होगा। तो अबाउट सेक्शन के अंदर अपन आ चुके हैं एंड उसके बाद कुछ नहीं करना है, जस्ट यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है और आप देख सकते हो कि यहाँ पे factory mode and ageing test आ जाता है। तो फैक्ट्री मोड पे चलते हैं। तो यहाँ पे अब मैं जैसे ही फैक्ट्री मोड में एंटर करूँगा यहाँ पे अलग-अलग टेस्ट वगैरह आने चालू हो जाएंगे एंड ये सभी करके आप अपनी वॉच को अच्छे से चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप डिस्प्ले वगैरह चेक कर पाओगे एंड ये फीचर्स आपको नहीं बताऊंगे हंड्रेड परसेंट वॉच के अंदर। तो ये सब फीचर्स है इसके अंदर। उसके बाद हार्ट रेट वगैरह सब टेस्ट होगा, फिर आपको पास फेल पास फेल करते रहना है। और उसके बाद अगर इसके ऊपर पिछली बार अपन ने टैप किया था, आप लॉन्ग प्रेस करके देखते हैं, यहाँ पे एजिंग टेस्ट करके भी कुछ है, तो एजिंग टेस्ट भी आप आराम से यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप टैप टैप करते रहोगे तो, तो यहाँ पे लाइक आप देख सकते हो कि इतनी तेज साउंड आई ना गाइस, आपको मैं बता भी नहीं सकता। शायद आपको वीडियो में आइडिया लग रहा होगा, बट अगर कोई ईयरफोन से देख रहा हो तो I am really sorry, क्योंकि मुझे खुद को आइडिया नहीं था कि इतनी ज़ोर से आवाज़ आएगी। तो स्पीकर टेस्ट भी हो गया, यहाँ पे इसके ऊपर टैप टैप करके स्पीकर टेस्ट चालू हो गया। सो ये काफ़ी खतरनाक मोड से लाइक अब मैं सेकेंड वॉच के अंदर भी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे भी अपन एक बार सेटिंग्स में चलता है।
सेटिंग्स के अंदर आके अबाउट सेक्शन एंड उसके बाद यहाँ पे टैप करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे ऑप्शन आ चुके हैं एंड ये सभी ऑप्शंस आपको 100% नहीं मिले होंगे जो नॉर्मल आप फीचर्स यूज़ करते हो उसके अंदर। तो यहाँ पे आप अपनी वॉच को अच्छे से टेस्ट कर सकते हो एंड यहाँ पे आपको सभी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी जो कि आप आराम से चेक कर सकते हो। उसके बाद जीपीएस वगैरह भी इसके अंदर प्रोवाइड किया हुआ है, तो ये सभी आप टेस्ट कर सकते हो। उसके बाद एजिंग मोड है और उसी के साथ इंजीनियरिंग मोड भी है, नेटवर्क, मोबाइल डेटा, ये सभी देखने को मिल जाता है। सो इंजीनियरिंग मोड के अंदर जाके आप कनेक्टिविटी वगैरह आराम से सब अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे परफॉर्मेंस टेस्ट, तो यहाँ पे आपको जो भी वाईफाई वगैरह है ये सभी आप आराम से एक्सेस कर सकते हो। बाकी ये सभी फीचर आप अपने हिसाब से आराम से यूज़ कर सकते हो एंड ये काफ़ी कमाल का फीचर लगा मुझे। सो यहाँ पे टैप टैप करके आता है इसके अंदर ये फीचर्स। और थर्ड वॉच के अंदर भी बता देता हूँ ताकि मैं ये प्रूव कर पाऊँ कि फायरबोल्ट की सभी वॉच के अंदर वर्क करता है। तो यहाँ पे भी अबाउट सेक्शन में आ गए और यहाँ पे भी आप देख सकते हो स्पीकर टेस्ट मैं बंद कर देता हूँ क्योंकि मैं वापस नहीं झेल पाऊँगा वो। उसके बाद यहाँ पे टैप टैप करके देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मोड सिलेक्शन है ये ऑप्शन आ चुका है। तो ये फीचर 100% वर्क करता है एंड इसको आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। और आज का वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से करना। कुछ नई चीज़ आपने सीखी होगी होपफुली, सो आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना कुछ इसी तरीके के वीडियोज़ के लिए। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।